प्रिय दर्शको नमस्कार, हाजिर हूं विवाह में हो रही देरी को दूर करने का एक सटीक उपाय लेकर के। मेरे साथ इस विषय को लेकर के बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि शास्त्री जी शादी नहीं हो रही है, बात चलती है, रिश्ते भी आते हैं, लेकिन कोई भी बात, कोई भी रिश्ता शादी में कन्वर्ट नहीं हो पाता। अब लड़के वालों को लड़की समझ में आ गई और लड़की वालों को लड़का समझ में आ गया, लेकिन एंड में जाकर के बात बिगड़ जाती है। तो ऐसा क्या हो गया है कि शादी की जो बात चलती है वो विवाह में कन्वर्ट नहीं हो पा रही है। सब कुछ सही है फिर भी शादी क्यों नहीं हो पा रही है? तो यदि आप भी इसी समस्या से जूझ रहे हैं, आपके रिश्ते आते हैं, बात चलती है, लेकिन एंड में जाकर के बिगड़ जाती है, तो ये कार्यक्रम आपके लिए है। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगा जिसको करने से आपकी शादी में जो डिले चल रहा है वो दूर हो जाएगा। वैसे तो जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूं ये आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी शनिवार को कर सकते हैं, लेकिन यदि ये उपाय एक विशेष मुहूर्त में, एक योग में किया जाए तो इसका जो फल है वो हमें 1000 गुना मिलता है। जैसा कि आप जानते हैं 17 मार्च 2022, इस वर्ष 17 मार्च को holika dahan का जो पर्व है वो मनाया जाएगा। हिंदू धर्म में बहुत सारे पर्व ऐसे हैं जिन पर एक विशेष योग बनता है। अब दीपावली है, होली है, दशहरा है और भी बहुत सारे पर्व हैं। इस समय एक विशेष योग बनता है, एक विशेष मुहूर्त बनता है। यदि इस मुहूर्त में, इस योग में कोई उपाय कर दिया जाए तो उसका जो रिजल्ट है वो हमें हजारों गुना मिलता है। जो हम उपाय कर रहे हैं वो फलीभूत होता है। इसलिए तो आप अक्सर सुनते होंगे ये जो पर्व हैं इस समय बहुत सारे साधक तांत्रिक साधना करते हैं, सिद्धि करते हैं और उनका फल उन्हें मिलता है, क्योंकि उन्हें पता है यदि इस योग में हम कोई भी साधना करते हैं तो उसका फल हमें 1000 गुना मिलेगा। तो आप भी इस मुहूर्त में एक उपाय कीजिए, उसका फल आपको 1000 गुना मिलेगा। जन्म कुंडली का जो सप्तम भाव होता है वो होता है विवाह का भाव। मैंने बहुत सारी जन्म कुंडलियां देखी, बहुत सारी जन्म कुंडलियां देखी। मैंने पाया कि जिस भी जन्म कुंडली का जो सप्तम भाव है वो शनि और राहु से पीड़ित है। शनि और राहु की जो नेगेटिव ऊर्जा है वो यदि सप्तम भाव पर पड़ रही है तो लगातार शादी में डिले हो रहा है। मैंने 100 कुंडलियां देखी, 100 कुंडलियां देखी, 100 में से 90% कुंडलियों में शनि और राहु शादी को डिले करवाने वाले मिले। शनि और राहु का जो नकारात्मक प्रभाव है वो सप्तम भाव पर मुझे मिला। तो आज मैं जो उपाय आपको बताने वाला हूं वो शनि और राहु का जो नकारात्मक प्रभाव आपकी जन्म कुंडली के सप्तम भाव पर है वो दूर हो जाएगा।
आपके पास जन्म कुंडली हो या ना हो, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ पता हो या ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे पता है शादी को डिले करवाने का एक मुख्य कारण शनि और राहु है। और शनि और राहु की जो नेगेटिव प्रभाव आपकी जन्म कुंडली के सप्तम भाव पर पड़ रहा है, यदि वो हट जाएगा तो फिर जो शादी में देरी हो रही है, जो शादी में बाधा आ रही है, वो भी दूर हो जाएगी और आपकी शादी हो जाएगी। जो रिश्ते आते हैं वो शादी में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो आपने ये उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूं, ये उपाय 17 मार्च को करना है। मैंने बताया वैसे तो आप किसी भी शनिवार को कर सकते हैं, लेकिन मैं जानता हूं कि 17 मार्च को शनिवार नहीं है, गुरुवार है, लेकिन holika dahan का पर्व है, एक विशेष योग बनता है, एक विशेष मुहूर्त बनता है। तो उपाय का क्या करना है आप ध्यान से सुन लीजिए। आपने एक गोला लेना है। गोला आप समझते हैं, कहीं कहीं इसको खोपा भी बोल देते हैं। जो जटा वाला नारियल होता है ना, वो बजने वाला होता है, उसके अंदर एक गोला निकलता है, वो गोला आपने ले लेना है, उसको ऊपर से काट देना है, थोड़ा सा ऊपर से काट लेना है। अब उस गोले के अंदर आपने क्या क्या डालना है इसको ध्यान से सुन लीजिए। एक किसी भी कटोरी में, किसी भी बर्तन में थोड़ा सा मीठा रखिए। आप मीठा समझते हैं, बुरा मीठा खांड, उसको आप रखिए। उसके अंदर थोड़े से काले तिल डालिए, थोड़े से, और थोड़ी सी उड़द ये आप डालिए उस मीठे में, और थोड़ा सा घी उसमें मिला लीजिए, और एक सुपारी भी उसमें रख लीजिए। तो ये जो मिश्रण आपने बनाया है, कौन कौन सा मिश्रण, आपने बूरा लिया, आपने एक चुटकी तिल लिए, थोड़ी सी उड़द ली और उसमें घी मिलाया और एक सुपारी, ये सब मिला करके आपने उस गोले में भर लेना है। उस गोले में भर के आपको वो गोला ऊपर दोबारा से ढक देना है। जो काटा था वो दोबारा से आपने उसको ढक देना है। और मोली के साथ, कलावा समझते हैं आप, जो हाथ को बांधा जाता है, उस मोली के साथ उसको बांध देना है और बांध करके रख देना है घर में किसी भी सुरक्षित स्थान पर। ये उपाय आपने करना किस समय है ये सुनिए आप। holika dahan का जो मुहूर्त है उससे लगभग 1-2 घंटा पहले ये उपाय आप कर लें। ये उपाय करके उस गोले में ये सामग्री डाल करके आप रख दें। जब holika dahan का मुहूर्त आए, जब holika dahan आए शाम को, रात को, तो उस समय वो गोला आपने उठाना है और आपके सिर से, ये उपाय कोई भी कर सकता है। यदि आप माता हैं तो आप भी कर सकती हैं, पिता भी कर सकते हैं, भाई बहन कोई भी कर सकता है। यदि आपके बेटे की शादी नहीं हो रही है, बेटी की शादी नहीं हो रही है, तो आप कर सकते हैं। तो जो आपका बच्चा है उसके सिर से 7 बार घुमाना है।
क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज समझते हैं, घड़ी जिस दिशा में घूमती है उसी दिशा में आपने घुमाना है। क्लॉकवाइज 7 बार घुमाना है, चाहे आपका बेटा हो या फिर बेटी हो, उसके सिर से 7 बार घुमाना है। यदि आपके बेटा बेटी संतान जिसकी शादी नहीं हो रही है वो घर पे नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे? वैसे तो होली का जो पर्व होता है सभी लोग घर में इकट्ठे हो जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग विदेश में रहते हैं, वो नहीं आ पाते हैं, कोई कारणवश से वो घर में ना आ पाए, तो उस समय आपने क्या करना है, फोटो के ऊपर से घुमा लेना है। यदि आपका बेटा है तो उसके फोटो के ऊपर से, बेटी है तो उसके फोटो के ऊपर से आपने घुमाना है, क्लॉकवाइज घुमाना है, 7 बार घुमाना है और वो सीधा घुमा करके सीधा जाना है आपने जहां holika dahan हो रहा है, और जाते ही holika dahan की जो अग्नि है उसमें उस गोले को छोड़ देना है। ये उपाय आपने holika dahan के समय करना है। ध्यान रहे, जब आप घर से वो गोला लेकर के निकलते हैं तो बीच में किसी के साथ बोलना नहीं है। रास्ते में कोई भी आए किसी से कोई बात नहीं करनी है, इशारे से समझा देना है, लेकिन मुंह से बात नहीं करनी है। जब वो गोला आप holika dahan की अग्नि में डाल दे तब आपने किसी से भी बात कर लेनी है। तो प्रिय दर्शकों, ये उपाय, वैसे तो मैंने बहुत सारे उपाय बताए हैं आपको जल्दी विवाह करने के, लेकिन ये उपाय आपने holika dahan के दिन करना है। और जो शनि और राहु की जो नकारात्मक प्रभाव आपकी जन्म कुंडली में बना हुआ है वो दूर हो जाएगा। प्रिय दर्शकों, आशा करता हूं कि आपको मेरे द्वारा बताया गया उपाय, ये जो विधि मैंने आपको बताई है, ये आपको समझ में आ गई होगी। और ये उपाय आप 17 मार्च को अवश्य करें, इससे आपको लाभ मिले। तो प्रिय दर्शकों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मैं आपको बार बार कहता हूं, मेरी आपसे शिकायत रहती है, आप वीडियो को देख लेते हैं, मेरे पास कॉल भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को यदि प्रेस कर लेंगे तो हमारी जो आने वाली वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, आसानी से आप उन्हें देख पाएंगे। इसमें आपका खर्चा थोड़ी लगता है। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपके पैसे नहीं लगते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, कमेंट भी करें। तो प्रिय दर्शकों, मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं, यदि आपका बेटा बेटी कोई भी है या आप खुद हैं, यदि शादी में देरी हो रही है तो ये उपाय करने से आपकी शादी में जो डिले चल रहा है, जो देरी चल रही है, वो दूर हो जाए और जो रिश्ते आते हैं, जो बात चलती है, वो शादी में कन्वर्ट हो जाए। और भगवान से प्रार्थना करता हूं, 17 मार्च को जो holika dahan का जो पर्व आ रहा है वो आप अपनी बड़ी धूमधाम से मनाएं, आपके जीवन में सुख समृद्धि लेकर के आए, खुशियां लेकर के आए। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।